Welcome to my YouTube channel. मैं sunita Goyal cook with love मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको स्टीम की है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी कोफ्ते बनाना बताऊंगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक लौकी ले लेनी है। आप किसी भी तरह की लौकी ले सकते हैं, गोल ले लें, लंबी ले लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो लौकी होनी चाहिए। अब हम लौकी को कट कर लेते हैं। और लौकी हमारी बहुत ही सॉफ्ट है, इसमें किसी भी तरह के कोई भी बीज नहीं है। अगर आपकी लौकी में बीज हैं तो आप इसके बीज जो हैं वो निकाल लें, उसके बाद ही इसको कद्दूकस करें। तो सबसे पहले हम लौकी को छील लेते हैं। लौकी को अच्छे से हमें छीलने के बाद ही हमें इसको कद्दूकस करना है। तो इधर हम एक प्लेट ले लेते हैं। लौकी को छीलने के बाद इसमें हम कद्दूकस की जो मशीन होती है वो रख देंगे और अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से। ये बहुत ही इजी तरीके से कद्दूकस हो जाती है, बिल्कुल भी हमें मेहनत नहीं लगती है। तो लौकी हमारी कद्दूकस हो चुकी है। अब हम किसी भी बाउल में ले सकते हैं, इनको इसको निकाल लेते हैं। सारी लौकी हमें इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेनी है। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, रेसिपी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही इजी तरीके से बनके रेडी हो जाएगी। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम बेसन डालेंगे। आप जितनी भी Lauki ke kofte बनाना चाहें उतनी लौकी ले सकते हैं। मैंने तो यहाँ थोड़ी सी बनानी थी तो मैंने यहाँ थोड़ी ही लौकी ली है। तो इसमें हम बेसन डाल देते हैं। मैंने दो बड़े चम्मच भर के बेसन डाला है। और बेसन डालने के बाद इसमें कुछ स्पाइसेस डाल देते हैं, जिसके लिए मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर लिया है ताकि जो कोफ्ते हैं वो उनका बहुत ही प्यारा कलर आए। थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अगर स्पाइसी कम पसंद करते हैं तो इसमें आप लाल मिर्च का पाउडर कम डालें थोड़ा सा, या फिर स्किप भी कर सकते हैं। तो अब हम इसको मिक्स करेंगे। उससे पहले हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देते हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें अभी नमक का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। नमक का इस्तेमाल हम तभी करेंगे जब हम अपने जो कोफ्ते हैं बिल्कुल आप स्टीम करने जाएंगे तब। अगर पहले से नमक डाल देंगे तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा हमारा जो हम बैटर बनके तैयार होगा कोफ्ते का वो। और अभी हमें इसको दो मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ना है, इसलिए हमें इसको नमक अभी से नहीं डालना है। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करेंगे, फुल वॉच करें ताकि जो भी है हम रेसिपी जो आपको बता रहे हैं वो स्टेप बाय स्टेप आपको समझ में आए, आपकी रेसिपी बिल्कुल भी ख़राब ना हो। इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ, हर वीडियो में बोलती हूँ कि वीडियो को स्किप ना करिएगा, फुल वॉच करिएगा। तो सारा बेसन हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है।
कोफ्ते हमारे बिल्कुल वैसे ही बनेंगे जैसे हम फ्राई करके बनाते हैं, पर यह है कि ये बहुत ही हेल्दी तरीके से बनेंगे और उनमें ऑयल ज़्यादा होता है। अब हम इसको एक साइड रख देंगे और इधर एक जाली वाली प्लेट लेंगे और उसमें इस तरह से ऑयलिंग कर लेते हैं प्लेट में हम। ऑयलिंग करने के बाद इधर हमारा जो बेसन था वो भी अच्छे से फूल गया है और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेते हैं। और हम मैंने अपने कोफ्तों में अब बिल्कुल भी ऑयल ज़्यादा नहीं डाला है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो लोग कोफ्ते खाने से डरते हैं कि ऑयली है बहुत, इसलिए अब उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से वो भी स्टीम करके बनाएं हेल्दी तरीके से। तो सारे नमक को और मसाले को मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम अपने कोफ्ते बना लेते हैं। यहाँ मैंने प्लेट ले ली है अपनी। अगर आपके पास इस तरह से जाली वाली प्लेट नहीं है तो आप जाली जो होती है उसको ले सकते हैं। जो दूध वगैरह ढकते हैं ना, उस जाली को आप ले सकते हैं। उसके ऊपर भी इस तरह से आप ये कोफ्ते तोड़ के स्टीम कर सकते हैं। तो सारे कोफ्ते हमने इसमें प्लेट में तोड़ लिए हैं और इधर मैंने पानी बॉईल होने रख दिया है पहले से। कोफ्ते हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको ले चलते हैं स्टीम करने के लिए। कोफ्ते बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बहुत ही इजी तरीके से बनेंगे। आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहिएगा। अब हम इनको ढक देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। पाँच छः छः मिनट के लिए इनको कुक होने देते हैं। इधर हम देख लेते हैं, ये मुझे दो बड़े साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं और इनको हम पीस लेते हैं, एक प्यूरी बना लेते हैं टमाटर की। तो टमाटर की प्यूरी हमारी बनके रेडी हो गई है। ये देखिए, इसको भी हम एक साइड रख देंगे। इधर हम अपने कोफ्ते देख लेते हैं। तो ये भी अच्छी तरीके से स्टीम हो चुके हैं। आप फॉर्क से या आप किसी भी टूथपिक वगैरह से चेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल क्लीन आ रही है। हमारी जो फॉर्क है वो एकदम से बढ़िया से ये स्टीम हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई में ऑयल गरम होने डाल देंगे। ऑयल जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम मसाले देख लेते हैं। एक चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर लिया है और आधा चम्मच भर के मैंने हल्दी पाउडर लिया है। आप थोड़ा सा कम डालें क्योंकि हमने कोफ्ते में भी हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर लिया है। और आधा चम्मच भर के ही मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है इसमें।
और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने छोटी सी चम्मच ली है तो छोटी सी एक चम्मच भर के बेसन लिया है। बहुत ज़्यादा बेसन नहीं लेना है, इस बात का ध्यान रखें। सारे मसालों को आपस में मिक्स कर लेते हैं। बेसन के बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक भी डाल देते हैं। सारे मसाले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ऑयल हमारा इधर गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला पहले डालने से एक इसका अलग टेस्ट आता है। थोड़ा सा इसमें जीरा डालेंगे, इसको चटक जाने देते हैं। उसके बाद एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज चॉप करके रखी थी, उसको भी डाल देते हैं। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम भूनते हैं। और इसके बाद हम डाल देंगे दो हरी मिर्च, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप करके रख लिया था पहले से ही। और सभी को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। और ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, अब हम अपने जो मसाले हैं वो डाल देते हैं। ड्राई मसाले हैं, गैस का फ्लेम ऑफ करके ही डालें, नहीं तो ये ऑयल में जल जाएँगे। और मैंने अब इसमें डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। सभी को अच्छे से भूनने के बाद हमें फिर से गैस का फ्लेम ऑन कर लेना है। और अब हम डाल देंगे इसमें टमाटर की प्यूरी। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। आप मसाले से ही गैस कर सकते हैं कि हमारे मसाले कितने टेस्टी दिख रहे हैं। तो अब हम डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और मसालों को लो फ्लेम पर भुनने देते हैं। तब तक हम अपनी जो कोफ्ते हैं वो प्लेट से हटा लेते हैं, मतलब छुटा लेते हैं। और इन सभी कोफ्तों को हमने इकट्ठा कर लिया है। और इधर मसाले भी हमारे भुन के रेडी हो चुके हैं, ऑयल छोड़ दिया है मसालों ने। इसी स्टेज पे हम जो अपने कोफ्ते हैं वो इसमें डाल देंगे। तो सारे कोफ्ते हमने इसमें डाल देना है और दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसालों के साथ हमें कोफ्तों को फ्राई कर लेना है। सब्जी सच में बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही इजी तरीके से। अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। और ये देखिए हमने पानी डाल दिया है इसमें, एक से डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। वैसे आप अपनी सब्जी में जितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं उतनी पानी डाल सकते हैं। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे और ढक के हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए कुक करेंगे। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी तरीके से कुक हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी। इससे हमारी सब्ज़ी में और भी ज़्यादा टेस्ट आ जाएगा और सब्ज़ी हमारी और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आप इस सब्ज़ी हमारी जो है वो रेडी हो चुकी है। गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देते हैं। और ये देखिए बहुत ही इजी तरीके से हमारे जो कोफ्ते हैं वो रेडी हो चुके हैं। अब हम दो से तीन मिनट के बाद इनको प्लेट में सर्व कर लेते हैं, प्लेटिंग कर लेते हैं अपनी सब्ज़ी की।
सब्ज़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। आप किसी से भी खाइए, रोटी से, पूड़ी से, पराठा से, या फिर आपको चावल से खाना है तो चावल से खाइए। पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। ट्राई ज़रूर करिए। मेरे तरीके से रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।